नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, अक्सर हम बात करते हैं Brahmos मिसाइल का एक्सपोर्ट होगा और इसके अंदर फिलीपींस का नाम सबसे पहले आता है, लेकिन दोस्तों अब बताया जा रहा है कि UAE और सऊदी अरेबिया भी इसके अंदर इंटरेस्ट रखते हैं और इस पे बात भी हो सकती है। कैसे, आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगले हफ्ते इंडियन आर्मी के chief general M M Naravane चार दिन की विजिट पे जाएंगे UAE और साथ ही सऊदी अरेबिया के अंदर। वहां वे अपने काउंटर पार्ट से भी मिलेंगे और साथ ही वहां के बड़े सीनियर ऑफिशियल से भी मिलेंगे। और इसके अलावा सूत्र ये भी बता रहे हैं कि ये पहली विजिट होगी इंडियन Army Chif की जिसमें वे सऊदी किंगडम में जा रहे हैं और साथ ही एक सऊदी नेशनल डिफेंस कॉलेज को भी वे स्पीच देंगे। और इसके अलावा UAE के अंदर उनका जाना अभी और ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि कुछ दिन पहले ही external affair minister S Jaishankar भी वहां की विजिट करके आए हैं। और सूत्र बता रहे हैं कि Brahmos मिसाइल के लिए न केवल UAE और सऊदी अरेबिया बल्कि दोस्तों कतर भी इंटरेस्टेड है और फर्स्ट लेवल की टॉक्स भी इसके ऊपर चल रही हैं। और कोविड नाइन्टीन की वजह से जो लॉकडाउन लगा था उस वजह से ये बात कहीं रुक गई, लेकिन अब ये आगे बढ़ सकती है। और अभी दोस्तों गल्फ कंट्री भी, क्योंकि उनकी अब इकोनॉमी ढीली होती जा रही है, स्पेशली जो ऑयल के सोर्सेज कम होते जा रहे हैं और इसके प्राइस गिरते जा रहे हैं, तो वे भी अपनी डिफेंस इंडस्ट्री डेवलप करना चाहती हैं। ऐसे में वे इंडिया को एक ट्रस्टेड पार्टनर के रूप में देखते हैं, क्योंकि इंडिया उभरता हुआ है स्पेशली डिफेंस सेक्टर के अंदर। और साथ ही इंडिया ने अभी जो एक मिसाइल अटैक हुआ था सऊदी अरेबिया की अरामको ऑयल कंपनी के ऊपर, उसका भी विरोध किया था और उसके ऊपर भी दुख जताया था। और इसके अलावा इंडिया और भी कई सेक्टर हैं जिनके अंदर कोऑपरेशन करने के लिए देख रहा है, जैसे कि space, maritime awareness, joint defence production और एक्सपोर्ट, और इसके अलावा सिक्योरिटी और ट्रेड कोऑपरेशन के लिए भी। और गल्फ कंट्री का सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट जो है वो है दोस्तों शिप बिल्डिंग के अंदर, munition, small arms, unmanned platform और इसके अलावा दोस्तों स्पेशली डिजाइंड आर्मर्ड व्हीकल के अंदर है। और इसके अंदर इंडिया भी काफ़ी अच्छा काम कर चुका है और एक ट्रस्ट भी है। और दोस्तों जहां तक UAE की बात है तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वहां पर तीन बार जाके आ चुके हैं और इसके अलावा उन्हें वहां का सबसे हाईएस्ट ऑनर जो शेख जायद मेडल है वो भी मिल चुका है। UAE हमारे लिए पर्शियन गल्फ क्राइसिस के टाइम पे बहुत ही बड़ा रोल निभाता है और हमारे जो उस क्षेत्र के अंदर अधिकार हैं उसके लिए भी हमारे लिए वह बहुत ही क्रिटिकल है। और अब जब Army Chif वहां जा रहे हैं तो यूएस ईरान रिलेशन को लेकर और काउंटर टेररिज्म को कोऑपरेशन के ऊपर भी बहुत बड़ी बात हो सकती है। और लास्ट ईयर UAE ने ये अनाउंस किया था कि वह इंडिया के अंदर 75 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा, तो उसके बाद सऊदी अरेबिया ने कहा कि हम 100 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेंगे और इंडियन कंपनीज को भी उन्होंने वहां इनवाइट किया। UAE ने हमारे साथ एक डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट के ऊपर भी साइन किया है और इसके अलावा हमारी जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हैं उन्होंने भी उनके साथ एग्रीमेंट साइन किया है, जिसमें वे उन्हें स्पेशल एम्यूनिशन भी सप्लाई करते हैं। और अब गल्फ कंट्रीज हमारी made in India Akash surface to air missile system और Brahmos, जो कि इंडो रशियन जॉइंट वेंचर है, उसके अंदर भी इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। और चूंकि हमारी अस्त्रा मिसाइल भी अब मिराज फाइटर जेट के ऊपर फिट हो सकती है, तो ऐसे में ये UAE एयरफोर्स के लिए बहुत ज़्यादा क्रिटिकल वेपन सिस्टम हो सकता है और हो सकता है इसे भी वह खरीदे। अभी UAE की कंपनी कैरेकल, जो कि दोस्तों राइफल बनाती है, कार्बाइन बनाती है, वो भी इंडिया के साथ डील करने की कोशिश कर रही है, तो इसकी भी बात जरूर हो सकती है। और जहां तक दोस्तों इंडिया सऊदी अरेबिया की बात करें तो दोनों के बीच में जॉइंट डिफेंस प्रोडक्शन के ऊपर स्पेशली बहुत से कंपोनेंट को लेके एग्रीमेंट पे साइन हो चुका है और सऊदी अरेबिया के पास टेक्निकल एक्सपर्टाइज नहीं और स्किल्ड वर्कर भी नहीं है जो इंडिया उन्हें प्रोवाइड करवा सकते। दोस्तों अब ये हम समझ सकते हैं कि हमारे Army Chif की विजिट कितनी इंपॉर्टेंट है। और साथ ही दोस्तों जो बहरीन है वो भी एक मिडल ईस्ट कंट्री है, वो यूएस की फिफ्थ फ्लीट को अभी होस्ट कर रहा है और बहुत ही बड़ा रोल निभाने जा रहा है एंटी पायरेसी और काउंटर टेररिज्म के अंदर, तो वह भी हमारा मित्र देश है। इसके अलावा 2019 में इंडिया और सऊदी अरेबिया की पहली बार जॉइंट नेवल एक्सरसाइज भी हो चुकी है। और सबसे बड़ी बात, पाकिस्तान चूंकि दोस्तों ओआईसी से भी दूर खिसकता जा रहा है, जिसके लिए वह इंडिया के ऊपर दबाव बनाया करता था और अब वह तुर्की के पाले में जा रहा है, तो ये सारी कंट्रीज अब इंडिया के पक्ष में आ रही हैं और ज़रूर कुछ ऐसा निकल के आएगा जिससे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा धक्का लगेगा। धन्यवाद, जय हिंद।